नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 40 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान में ये घर संभालती हैं, आगे के विषय में जानना चाहती हैं कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, हथेली पर क्या अच्छे खराब योग है, उस विषय पर इनको पूर्णतः जानकारी चाहिए। तो अगर आप आज भी इस असमंजस में हैं, इस कंफ्यूजन में हैं कि क्यों महिलाओं का भी राइट पाम देखा जाता है, तो इस विषय पर मेरी बहुत सी वीडियो बनी हुई है, तो आप उसको जाके देख सकते हैं, जिसमें मैंने बहुत सा वीडियोस प्रूफ के साथ भी लाया हूँ। साथ ही साथ बहुत सी वीडियोस ऐसी भी हैं जिसमें चीज़ों को स्पष्टता के साथ समझाया गया है, तो उस वीडियो को भी आप जाके ज़रूर देखें। और सबसे अहम बात, एक अगर एक इन शॉर्ट वे में कोई बात अगर मैं करूं इस विषय पर, तो वो ये है कि आजकल के समय में सभी इंडिपेंडेंट है, या तो सोच को लेके या कर्मों को लेके। तो इंडिपेंडेंट नेचर वाले व्यक्तियों का कभी भी लेफ्ट पाम नहीं देखा जाता। और दूसरा अगर मैं एक बात करूं, ज़िंदगी का सारा शुभ काम अपने आप राइट से करते हैं, तो भविष्य से ज़्यादा शुद्ध और शुभ क्या होता है, तो इसका आप प्रेडिक्शंस लेफ्ट से कैसे ले सकते हैं। बहुत सी बातें हैं जो मैंने उस वीडियोस में की हैं, जो मेरी वीडियोस यूट्यूब पर पड़ी हुई है, तो आप उसको जाके देखिए। और मैं कोशिश करूंगा, कोशिश का मैं डाल ही दूंगा, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैं लिंक ज़रूर से डाल दूंगा, आप वहां जाके भी इसको देख सकते हैं। तो अभी इनके हथेली पर ऐसी क्या अवस्था है जो इस हथेली को बना रही खास? थंबनेल देख के तो आप समझ ही गए होंगे। ऐसी महिलाएं बहुत भाग्यशाली होती हैं और जिस भी घर में ये रहेंगी उस घर में कभी भी दुर्गति नहीं होगी, उन्नति ही होगी। साथ साथ घर भी साइन करेगा, पैसे भी बहुत आएंगे, महालक्ष्मी की कृपा रहेगी। तो ऐसी क्या अवस्था इनके हथेली पर थी, तो वो एक एक करके चीज़ों को समझाया जाएगा। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे और जितना हो सके शेयर करें, क्योंकि जो अपने वीडियो से मैं अवेयरनेस फैलाना चाहता हूं वो बिना शेयर किए लोग के बातें समझ में आएंगी नहीं, और मेरे बातों को समझ जाइएगा तो फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है। तो इसको जितना हो सके आप शेयर करें। कि अभी दिखाता हूं मैं इनका दूसरा पिक। तो ये देखिए, चीज़ें यहां पर से बहुत ज़्यादा स्पष्ट हैं। यहां पर से एक एक चीज़ों को क्लियर किया जाएगा कि ऐसी क्या राजयोग कारक अवस्था इनके हथेली पर मौजूद थी जो इतनी बड़ी बात, इतनी बड़ी बात मेरे द्वारा कही गई। और जब मेरे द्वारा कही गई है तो कोई ना कोई सार्थकता ज़रूर होगी, कोई ना कोई सच्चाई ज़रूर होगी। तो उस चीज़ को मैं दिखाने का प्रयास करूंगा। अंत में जब मैं इसको दिखाऊंगा तब फिर आप बताना क्या मैंने गलत दिखाया, क्या मेरा लॉजिक गलत था। और उसके बाद आपको अगर पसंद आए इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा।
तो यहाँ पर से शुरू करते हैं पहले फेट लाइन से। किसी भी हथेली को देखो तो जो मुख्य रेखाएँ हैं उसको तो सबसे पहले आप देखिए। स्ट्रांग भाग्य रेखा आपके हथेली पर मौजूद है ये ये पॉजिटिव वे में भी जा रही है और जब पॉजिटिविटी हथेली पर है तभी इतनी बड़ी टिप्पणी हमारे द्वारा भी इनको लेके की गई। बिना पॉजिटिविटी के ये टिप्पणियाँ नहीं की जाती हैं किसी भी हथेली का विश्लेषण करते समय। तो पॉजिटिविटी को मैं क्लियर कट दिखा रहा हूँ, तो क्लियर कट देखने का प्रयास करिएगा। स्ट्रांग भाग्य रेखा हथेली पर मौजूद, स्ट्रांग भाग्य रेखा। और भाग्य रेखा कैसी? एकदम पतली, एकदम पतली। यहाँ से देखो स्ट्रांगली गई है। थोड़ी एक दो साल में हल्की नॉर्मल दिक्कत थी, वो भी दिखाऊँगा। बाकी अभी इनकी फोर्टी ईयर्स की एज है, भाग्य रेखा बहुत अच्छी चल रही है। देखो स्ट्रांग फेट लाइन और दो दोहरी भाग्य रेखा बन के या तीहरी तीन ब्रांचेस हैं भाग्य रेखा के, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें भी आपको सपोर्ट करती है आपकी ज़िंदगी पर और कंटिन्यू बेसिस के ज़िंदगी, कंटिन्यू बेसिस पर ज़िंदगी के लास्ट तक। मल्टीपल प्रॉपर्टी के बहुत ही शानदार योग और यहाँ से एक सूर्य रेखा स्ट्रांग आपके हथेली पर, एक और सूर्य रेखा बन रही है और यहाँ पर से एक बीच में हल्की स्क्वायर है और दो लाइंस आपके सूर्य रेखा के स्ट्रांग, एक सूर्य रेखा यहाँ पर भी, यहाँ से भी एक स्ट्रांग सूर्य रेखा, यहाँ पर से भी एक प्रॉपर्टी के योग आपके हथेली पर मौजूद है। इस केस में व्यक्ति को प्रॉपर्टी का साथ जरूर से मिलता है। ये देख लिया आपने, स्ट्रांग एक मरकरी लाइन आपके हथेली पर, स्ट्रांग मरकरी लाइन, ये देखो। और यहाँ से भी एक मरकरी लाइन गई है, यहाँ से भी आगे बढ़ के चली है। तो इस केस में बुध रेखा का साथ मिल रहा है और यहाँ पर से एक लूप फॉल है थोड़ा सा, ये भाई देखो, एक तो ये वाले तो मिल गए है, ये वाली मरकरी लाइन आपकी मिल गई है, लेकिन यहाँ पर से थोड़ा गैप है, तो हल्की फुल्की स्वास्थ्य की परेशानी को परेशान ये करती है, स्वास्थ्य की परेशानी रहती है ऐसे लोगों को जिंदगी पर, तो इसके लिए प्रॉपर केयर करने की आवश्यकता है, मूलतः परेशानी नहीं होगी। और बुध रेखा काफी अच्छी आपके हथेली पर, ये पॉजिटिविटी की तरफ से जा रही है। और जीवन रेखा पे सबसे अहम बात, जीवन रेखा पर प्रोग्रेस लाइन बना हुआ है, जिंदगी पर उन्नति स्रोत योग बने हुए हैं और फिर कंटिन्यू बेसिस पर बने हुए, कंटिन्यू, और ये कंटिन्यू आपके जिंदगी के लास्ट तक है। तो उन्नति को लेके भी ज्यादा टेंशन नहीं है, ज्यादा मगजमारी नहीं है। स्ट्रांग आपकी जीवन रेखा स्ट्रांग। और सबसे अहम बात बृहस्पति पर बनने वाला स्क्वायर साइन। उसके बाद अगर मैं कुछ चीज़ों को और दिखाऊं तो आपके सारे ही प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है, ये इंसान को अच्छा जिंदगी प्रदान करती है, राजयोग कारक हथेली है। तो इन सारी पॉजिटिविटियों से अगर इन सारों का फल समझे तो एक, अगर इसको मैं विस्तार पूर्वक ना बोल के एक वर्ड में अगर मैं डिफाइन करूं तो सारे पॉजिटिव इंडिकेशंस इसी तरफ इशारा करा रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति अपने घर के लिए बहुत भाग्यशाली होते हैं और घर के लिए करने वाले भी होते हैं। तो ये वजहों से ये चीज़ें इनके विषय में कही गई कि इनके भाग्य से इनके घर में तरक्की ज़रूर होगी।
अभी जहाँ तक बात यह है कि पॉजिटिविटी हाथ पर है तो नेगेटिविटी भी रहती है, ये बहुत नॉर्मल है। तो अभी नेगेटिविटी को भी पूर्णतः दिखाया जाएगा और इसके उपाय भी प्रेजेंटली यहीं पर दे दिए जाएंगे। तो वीडियो को पूरा समझिएगा। एक तो नेगेटिविटी आपकी माइंड रेखा हार्ट लाइन में बहुत डिस्टेंस है और यहाँ पर से कुछ ब्रांचेस खुले हुए हैं। ये पारिवारिक मतभेद को दर्शाती है, पारिवारिक मामले में टेंशन्स को दर्शाती है। ऐसे लोगों का जल्दी किसी से बनता नहीं है क्योंकि ये ना तो फालतू बातें सुन सकते हैं, ना ये फालतू बातें करते हैं। इनको बनने में बहुत प्रॉब्लम्स होती है, यश की प्राप्ति में तो कमी कराती ही कराती है और सबसे इंपॉर्टेंट कि ये किसी के सुन नहीं सकते। ये हाँ हाँ मिलाने वाली पर्सनालिटी नहीं है। तो जहाँ पर आप हाँ हाँ नहीं मिलाओगे वहाँ पर चीज़ें बिगड़ने के बहुत अच्छे आसार हैं। तो ये पारिवारिक मामले में ज़्यादा होता है, बाहरी ज़िंदगी से किसी को किसी से क्या मतलब है, सोचने की बात है। लेकिन ये पारिवारिक ज़िंदगी में ज़्यादा होता है तो पारिवारिक मामले में अपने खुद कुछ परिवार को छोड़ के दूसरे से बहुत ज़्यादा अनबन रहती है, नहीं बनता है, सीधी बात है। तो इसकी नेगेटिविटी तो हालांकि दूर नहीं की जा सकती है क्योंकि ये आपका नेचर में ऐड है और इसको दूर करने की आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि बहुत समय आप सही हो लेकिन आपके सही डायरेक्शन में आप काम कर रही हो, आप आपके डायरेक्शन में लोग काम नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली गुस्सा आएगा। तो इसका कोई रेमेडी भी नहीं होता। मैं एक चीज़ आपको ज़रूर कहना चाहूँगा कि गुस्सा करके चीज़ें अच्छी नहीं होती कभी भी, वो आपके लिए भी तकलीफ दे साबित होती है। तो ज़्यादा इरिटेशन मत लो, ज़्यादा टेंशन मत लो, ज़्यादा सोचो मत, फालतू की बातें दिमाग में मत दोहराइए। जो बोलना प्रेजेंट पे बोल दिया, बातें खत्म हो गई, फिर क्यों सोचना उस बात को लेके। इस बात का जिक्र मैं इसी वजह से कर रहा हूं क्योंकि ये ऐसा हो सकता है इनके ज़िंदगी पर, ये उस बात को लेके थोड़ा सोचे। अब दूसरी नेगेटिविटी के मैं बात करूं तो बुद्ध फिंगर छोटी है, लापरवाही बहुत ज़्यादा दिखती है और जो आपकी हल्की सी हेल्थ में मुझे प्रॉब्लम दिख रही है आपके बुद्ध रेखा को लेके, कहीं ना कहीं आपके द्वारा ही ये बनाई गई है। तो इस वजह से इस नेगेटिविटी को मैंने पूर्णतः दिखाया। तो कहीं ना कहीं आपको प्रयास यही करना है कि आपको फालतू का टेंशन नहीं लेना है और दूसरा लापरवाही नहीं करनी है, नहीं तो प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य को लेके आप ज़्यादा प्रभावित रह सकती हैं। अगर अभी आप कम हैं, अभी कम ही है, लेकिन ये अगर नहीं किया जाए, अगर लापरवाही बढ़ती जाए और हमेशा ही ये कंटिन्यू बेसिस पर चलता रहे तो प्रॉब्लम्स ज़्यादा बढ़ सकती हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। चलिए जी, दो चीज़ें हो गई, इस दोनों चीज़ पे आपको ख्याल रखना है, बाकी कुछ और रेमेडी करने की आपको आवश्यकता नहीं है। तो कुछ पॉजिटिव नेगेटिव चीज़ों पर चर्चा करा मैंने। अभी इनके क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं जो कि एक और आखिरी क्वेश्चन है, बाकी पूरे डिटेल्स में तो चलूंगा ही चलूंगा कि इनके आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी। तो कर लेते हैं, जीवन रेखा को पूरी तरह से कवर कर लेते हैं। तो देखो, बचपन से ही आपके प्रगति के योग थे, तो मेरे समझ से अच्छे घर से आप हैं और ज़िंदगी अच्छी ही रही है। कुछ मानसिक दबाव रहे आपके ज़िंदगी पर, लेकिन प्रगति के योग तकरीबन आपके बाईसवें साल की आयु तक थे। तो 22 साल तक ज़िंदगी बहुत ही अच्छी रही है। कुछ नॉर्मल दबाव, पढ़ाई लिखाई या और भी बहुत सेंस में ज़िंदगी पर दबाव आता है, वो नॉर्मल ही था, लेकिन संपन्न घर से होने के साथ साथ उन्नति भी ज़िंदगी पर हुई है।
बाईस वर्षों के बाद भी आपकी अच्छी प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है तो जहाँ भी आपकी शादी हुई है, जिससे भी हुई है, वो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए समर्पित रहे हैं सब दिन से। क्योंकि प्रोग्रेस लाइन का मतलब होता है तरक्की करना, और यहाँ से एक लाइन्स आपकी दिख रही है हमें ये वाली। तो ये लाइन्स बेसिकली यहाँ से जाके अटैच्ड हो रही है। तो यहाँ इस एज में पर्टिकुलरली आपके चौबीसवें साल की आयु में मैच्योरिटी लेवल की प्राप्ति हुई है। पहले कुछ और आप सोचती होंगे, उसके बाद आपकी ज़िंदगी सडनली चेंज हो गई, आप कुछ और सोचने लगी। तो ये वाले एक <clears throat> मेजर चेंज दिखते हैं इस केस में। दूसरा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर से 24 के बाद भी कंटिन्यू आपकी प्रगति के योग बने हुए थे। 26 में थे तकरीबन आपके 28 साल, ये 29 साल की आयु में थे 31 साल की आयु में थी, फिर तकरीबन आपके 36 साल की आयु में प्रोग्रेस लाइन थी, फिर तकरीबन आपके 42 इयर्स के राउंड की थी, फिर तकरीबन 45 की थी। तो अभी आपकी 40 इयर्स की एज चल रही है, तकरीबन आप दो साल से परेशान हैं। इस केस में स्वास्थ्य से ज़्यादा लोग परेशान रहते हैं। एक राहु लाइन यहाँ मुझे दिखा, तो ऐसे व्यक्ति स्वास्थ्य से पार्टिकुलरली एजेस में परेशान है तकरीबन दो ढाई साल से ज़्यादा। लेकिन 42 में प्रोग्रेस लाइन है तो बहुत चांसेस है कि आपकी स्वास्थ्य संबंधी मामलों का निराकरण हो जाए, लेकिन निराकरण करने हेतु आपको भी प्रयास करना पड़ेगा। ये तो आपको एक एनर्जी प्रदान करेगा, बहुत हद तक बीमारी ठीक भी हो जाएगी, लेकिन आपका प्रयास ज़्यादा कारगर रहेगा इस केस में। तो अच्छा समय का यूटिलाइजमेंट होना चाहिए, ना कि बर्बादी। तो इस समय में आप पूरा प्रयास करें कि आप अपने स्वास्थ्य का पूर्णतः ध्यान रखें और कोशिश करें सारे चीज़ों को रूटीन वाइज करने का, लापरवाही नहीं करने का। 42 में है, 45 में प्रगति है, 47 में, 40 फिफ्टी ईयर्स के राउंड की एक प्रगति है, फिर कंटिन्यू आपकी स्मूथ चली है, फिर तकरीबन आप देखो 60 ईयर्स में एक प्रगति का योग है, नहीं ये तकरीबन आपके 65 में एक प्रगति का योग है, 70 में कंटिन्यू ज़िंदगी अच्छी है आपकी, कंटिन्यू ज़िंदगी अच्छी है, यात्रा के जीवन के लास्ट में योग भी है, उसके बाद कोई राहु रेखा नहीं है, बहुत खुशी की बात है। तो आपके तरफ से भी एक प्रयास होना चाहिए। तो ये डिटेल्स एक्सप्लेनेशन था आपके जीवन रेखा का। अभी इनके हथेली का मैं पूर्णतः विश्लेषण करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो ये वाली इनकी पिक है, ये देखो। तो स्क्वायर स्पा में बड़े महत्वाकांक्षी होते हैं, गद, और गद्देदार अवस्था हथेली पर मौजूद है, तो राज्यों की प्राप्ति होती है, जिंदगी बड़ी मस्त बीतती है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। स्ट्रांग प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ है तो व्यक्ति बड़े मस्त जिंदगी बिताते हैं। साठ परसेंट राजयोग का फल आ रहा है, साठ से पैंसठ परसेंट, मतलब सौ में से पैंसठ दिन आपका अच्छा जाने वाला है। और गुलाबी हथेली है इस केस में व्यक्ति के जिंदगी पर पैसे की आगमन बनी रहती है, धन को अट्रैक्ट करती है, महालक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। थंब है, स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है, स्ट्रांग पर्सनैलिटी है, इसलिए मैंने कहा ना कि इस केस में उपाय नहीं किया जा सकता घरेलू मामले में या अनबन के मामले में, क्योंकि आप दबने वाली आपकी पर्सनैलिटी नहीं है, गलत बर्दाश्त करने वाली आपकी पर्सनैलिटी नहीं है। यहां पर से कुछ हल्की कमजोरी अंदर से दिख रही है, इंसान बहुत ज्यादा सोचने लगते हैं, परेशान होने लगते हैं, तो परेशान होने से कुछ भी नहीं होता, चीजों को सही तरीके से करने से जिंदगी बदलती है। इच्छा शक्ति प्रबल है और आपके लिए सही तरीका यही होगा कि अपने हेल्थ का प्रॉपर ख्याल रखने की आपको आवश्यकता है।
फिर देखिए यहाँ पर से एक यवा आकृति आपकी मौजूद है। ये आपके ज़िंदगी पर जब भी आपको आवश्यकता पड़े सहायता को दर्शाती है, सपोर्ट को दर्शाती है। पारिवारिक दृष्टिकोण से, पति के दृष्टिकोण से ये चीज़ें बहुत आम है इस केस में। दूसरा अगर मैं आपको बात करूँ, यहाँ से सेकेंड फैलेंज बहुत ही अच्छा है, डिज़ायर्स बहुत अच्छे होते हैं, इंसान को बहुत कुछ अपने ज़िंदगी पर करना है और वो करते हैं, चाहे वो घर संभालने को लेके हो, घर संभालना भी ईजी नहीं है, घर संभालने को लेकर या कुछ बड़ा अचीवमेंट करने को लेके हो। तो स्ट्रांग आपकी डिज़ायर्स के लाइंस भी, तो व्यक्ति को कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी को सही करके घर को संभालने में ही प्रेरणा मिलता है, सपोर्ट मिलता है। तो ये चीज़ें तो स्पष्ट है। स्ट्रांग थंब स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रही है, जबरदस्त। फिर देखिए समझदारी के लूप भी काफ़ी अच्छे, ऐसे बहुत व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब इस सारे फिंगर के कंडीशन को दिखाने के लिए मैं इनका एक क्लियर पिक दिखाना चाहूँगा। समझदारी बहुत अच्छी है, फिंगर के बीच में लाइंस, ये लाइंस दर्शाती है इंसान बहुत ही अच्छे दिल से, दिल में कोई कहीं किसी के प्रति खराबी नहीं है। गुस्सा ज़्यादा आता है, इंट्रोवर्ट हो सकते हैं, गुस्से में रूड हो सकती हैं आप। तो हालाँकि ये गुस्सा कभी-कभी ही आएगा, लेकिन कोशिश करना नियंत्रण रखने का, क्योंकि इससे आपको भी पर्सनली बहुत ज़्यादा नुकसान है। बृहस्पति फिंगर टिंड कर रही ईश्वर के प्रति एक अच्छी भावना, यहाँ से वो दबाव है, यहाँ से उबारे तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हिम्मती होते हैं, कैलकुलेटिव तरीके, नियमित रूप से ज़िंदगी को जीना, सहजता से लाइफ को जीना, एक सही डायरेक्शन में लाइफ में चलना, ये इन लोगों की टेंडेंसी होती है। गलत रास्ता कभी भी ये लोग नहीं चुनते ज़िंदगी पर आगे बढ़ने के लिए। सन फिंगर बड़ी है तो हिम्मती बहुत ज़बरदस्त, मेहनती तो आप हैं ही। बुध फिंगर तकरीबन आप फर्स्ट बैलेंस तक तो नहीं पहुंच रही है, तो इस केस में लापरवाही हद से ज़्यादा दिखती है। तो किसी भी प्रकार की लापरवाही ना ही करे तो आपके लिए ज़्यादा उचित रहेगा, नहीं तो परेशानी आपको हो सकता है, और वो परेशानी तो आपको हुआ भी होगा, ये भी इसमें एक आम बात है। बाकी फिंगर के बीच में अच्छी खासी स्ट्रेंथ है, लेंथ अच्छी है, इस केस में क्रिएटिविटी अच्छी रहती है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। तो ये था फिंगर के विषय में कुछ महत्वपूर्ण बातें। अभी चलता हूँ प्लैनेट्स की तरफ। तो ये देखिए इनकी बृहस्पति, तो बृहस्पति तो है स्ट्रांग, लेकिन ये लाइंस आपके पारिवारिक अनबन, पारिवारिक कलकचकच को दर्शाती हैं। तो इस केस में चीज़ें बहुत आम है, बहुत नॉर्मल है कि व्यक्ति थोड़ा परेशान रह सकते हैं पारिवारिक मामलों में। फिर देखिए यहाँ पर से ये एक स्क्वायर अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति करा रही है, कुछ धोखा मिलना, यश की प्राप्ति में कमी, ये चीज़ें होती है, बहुत आम है। बाकी डिज़ायर्स के बहुत ही अच्छे योग हैं, तो व्यक्ति बहुत डिज़ायरेबल होते हैं इसमें, सॉरी, बाकी परोपकार के बहुत ही अच्छे योग हैं, तो व्यक्ति बहुत परोपकारी होते हैं। ये सारे जो है ना परोपकार के लाइन से इंसान को दान दक्षिणा करने में काफ़ी इंटरेस्ट होता है और वो चीज़ें आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल भी है।
बृहस्पति काफी अच्छी है तो व्यक्ति कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाएंगे, परिवार को अच्छे तरीके से संभाल पाएंगे। यहां से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज्यादा मेहनती और फेट लाइन जिंदगी के लास्ट तक है। और यहां पर से एक नॉर्मल डिस्टर्ब शुक्र बल है तो डिस्टर्बेंस रहा होगा, मूड कभी कभार स्विंग होता होगा आपका, कभी कभार गुस्सा या हिच, ये सब प्रॉब्लम्स आती होंगी, गुस्सा, इरिटेशन वगैरह, या पारिवारिक संदर्भ में हो या पर्सनल जिंदगी में हो, ये चीज़ें आम है। बाकी एक लाइन आपकी जा रही है यहाँ पर से, तो घर के दूर की यात्रा या विदेशी धरती की यात्रा, इस चीज़ का ये परिचय ज़रूर से करा रही है, ज़रूर से। और यहाँ पर से एक ट्रायंगल ज़रूर बन रहा है, ये आने वाले समय में आपको बेनिफिट दिलाएगा ज़िंदगी के साठ वर्षों के बाद। फिर देखिए लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी है तो व्यक्ति बहुत समझदार होते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। ये तो विदेशी धरती की तरफ से इशारा करा रही थी धन लाभ की ये वाली, समझ गए। लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत शानदार और स्ट्रांग पैतृक संपत्ति का साथ, यहां से एक स्क्वायर तो पैतृक संपत्ति के साथ या पति के संपत्ति के साथ मिलने के बहुत ही अच्छे आसार। दो तीन लाइंस आपके हथेली पर है, ये आपको टैलेंटेड बना रही है किसी भी चीज में, टैलेंट तो हर जगह जरूरत है। और कुछ लाइंस है जो प्रॉपर्टी के सुख को दर्शा रही, तो प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा आपके भाग्य से, आपके हस्बैंड राइज करेंगे। सूर्य रेखा अच्छी है तो काफी एक्यूरेट है अपने काम को लेकर, जो भी आप काम करेंगी। यहां से एक ट्रायंगल है, यहां से एक स्क्वायर है, यहां से भी एक आपका, यहां से देख लो ये वाले, यहां से भी मैं क्लियर और कर दूं, ये वाले देखो, यहां से एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग है जो कि 36 के बाद डेवलप्ड थे, यहां से भी एक आपके मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग है जो कि 45 के बाद डेवलप्ड है। बाकी सूर्य रेखा बहुत अच्छी आपकी बन रही है, यहां से भी बन रही है, तो वैल्यू मान सम्मान की तरफ इशारा कराती है। बुध सूर्य बहुत अच्छा घर को संभालने वाली महिला है, यहां से भी एक स्क्वायर नुमा आकृति का फॉर्मेशन है, तो बुद्धि बहुत बढ़िया है, बहुत तीक्ष्ण है। अगर आपकी बुद्ध फिंगर छोटी है और ये योग बन गए तो समझो कहीं ना कहीं आपके नेगेटिविटी को दूर करने में पूर्णतः सहायक है। दो तीन बुद्ध रेखा इंटेलिजेंट बहुत ज्यादा है, आप इसमें कोई डाउट नहीं है। तो ये सन बुद्ध के विषय में कुछ महत्वपूर्ण सी बातें थे जो मैंने आपको दिखाया। अभी चलते इनके मंगल की तरफ। ये देखिए स्ट्रांग मार्स, दोनों ही मार्स, एनर्जी हद से ज्यादा, जल्दी किसी प्रकार की स्वास्थ्य की परेशानी नहीं होती। अगर हो जाए तो आपकी लापरवाही से हो रही है, तो लापरवाही ना करें। हालांकि मंगल आपको हमेशा ही सपोर्ट करेगा, लॉन्ग लिव्ड पर्सनालिटी, स्वस्थ जीवन और कहीं ना कहीं पर्सनालिटी बहुत ताकतवर। तो आपको ये करना है कि आपको परेशान नहीं होना है, आपको केयर अपना खुद से करना है। जबरदस्त मंगल है, स्ट्रांग आपकी चंद्रमा, स्ट्रांग चंद्रमा इस चीज़ का परिचय कराती है, पैसे की फ्लो अच्छी रहेगी, खाना बहुत अच्छा बनाते हैं ये लोग, बहुत ज़बरदस्त। बाकी खाने से जुड़े हुए कार्य में, यात्रा में आपको बेनिफिट है जो मैं देख पा रहा हूँ। यात्रा के कंप्लीटली लाइंस आपके बने हुए हैं। केतु पर्वत पे एक फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन जो कि आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है। ये कंप्लीट आपके भाग्य से यात्रा की, यहाँ से भी एक ट्रायंगल, तो ये भी आने वाले समय में या फिर आकस्मिक धन लाभ को दर्शाती है। स्ट्रांग शुक्र आपकी जबरदस्त, तो पति पक्ष से धन लाभ, पति बहुत केयरिंग, बहुत सम्मान करने वाले, इसमें कोई डाउट नहीं है। कुछ पारिवारिक स्ट्रेस के इंडिकेशंस प्रारंभिक समय में जरूर सी थी, अब की तो कोई टेंशन नहीं है। बाकी कुछ आपके स्क्वायर्स भी हैं, ये भी कहीं ना कहीं आपको बल प्रदान करते हैं शुक्र को और ज़बरदस्त लाइंस आपके शुक्र पर। ये क्या दर्शाती है? ये आपके मनी मैनेजमेंट को दर्शाती है, पैसे जमा करने वाली हैं आप। और शुक्र बहुत बढ़िया, पर्सनैलिटी अच्छी होती है, ज़िंदगी अच्छी होती है, लग्जरी लाइफ का सुख मिलता है पूर्णता, इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं है। फिर चलिए मंगल की तरफ। हालांकि कुछ लग्जरी के लाइंस भी है, रिक्वायर्ड नहीं था लेकिन फिर भी ठीक है, बढ़िया है। स्ट्रांग आपकी मंगल, मार्स लाइन भी बहुत अच्छी है, एक देख लो, यहाँ से दो देख लो, यहाँ से भी देख लो, तो मार्स लाइन का अच्छा होना इस चीज़ का परिचय करा रहा है, ये भी देख लो। आयु दीर्घायु है, जीवन रेखा से भी दीर्घायु सेंस में बताई जा रही है बातें, मतलब आयु बहुत अच्छी है फिर भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए। मंगल अच्छा है तो ओवर पराक्रमी है आप, और कुछ टेंशन के लाइन ज़रूर है, ये आपको थोड़ा चिंता स्वभाव का बनाते हैं, और टेंशन नहीं लो, टेंशन लेने से कुछ भी नहीं होता। जीवन रेखा को डिटेल्स रूप से एक्सप्लेन कर दिया गया है। बाकी स्ट्रांग आपकी माइंड मस्तिष्क रेखा तकरीबन आपके छब्बीसवें सत्ताईसवें साल तक दबाव रखी, उसके बाद से मस्तिष्क रेखा बहुत अच्छी थी आपकी, और डबल ब्रांचेस के साथ ही तो व्यक्ति बहुत तेज हो जाते हैं, और 40 वर्ष के बाद तो मस्तिष्क रेखा में कोई डाउट नहीं है। इमोशनल नेचर तो रहेगा लाइफ लॉन्ग, वो भी सिलेक्टेड पर्सन के लिए विष्णु योग का फॉर्मेशन है। रूटीन को फॉलो करने वाली महिला है आप, बैलेंस डिस्टेंस बहुत अच्छी है, इंसान दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त होते हैं, तो दिल दिमाग के तो आप बहुत ज़्यादा ही तंदुरुस्त है, इसमें कोई डाउट नहीं, बस चीज़ों को करना है, ठीक है, बस करना है। और यहाँ पर से देखो कि आपके स्ट्रांग ट्रायंगल्स बन रहे हैं, इवन दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं। इरिटेशन के लाइन बहुत शानदार है, व्यक्ति बहुत इरिटेट होते हैं बहुत ज़्यादा, हालांकि इरिटेट होने की आपको ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, अपने ऊपर कंट्रोल बहुत ही आराम से किया जा सकता है। फेट लाइन काफ़ी अच्छी है, चंद्र से गई आर्टिस्टिक क्वालिटी रहती है, और कुछ बड़ी प्रगति आपके साठ वर्षों के बाद भी आपकी ज़िंदगी पर वेट कर रही है, ये बड़ी तरक्की है। स्ट्रांग भाग्य रेखा आपकी ज़िंदगी के लास्ट तक, यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम्स आई थी तकरीबन आपके तैंतीस से लेकर छत्तीस के आयु के बीच में, छत्तीस के बाद से ज़िंदगी अच्छी थी, यहाँ भी देख लो कंटिन्यू बेसिस पर थी। छत्तीस के बाद प्रॉपर्टी के योग भी थे, आगे बयालीस के बाद भी हैं, तो आपके भाग्य से घर में उन्नति जरूर हुई होगी, आगे भी होगी। और कंटिन्यू बेसिस पर भाग्य रेखा का सात हज़ार टेंशन है नहीं लाइफ पर, यहाँ से भी एक हल्की बन रही है, स्ट्रांग है। बुद्ध रेखा भी काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर से हल्की मिली, आगे भी चली, और यहाँ पर से भी हल्की एक टूटी सी नजर आ रही है। इस केस में स्वास्थ्य को लेकर प्रभावित रखती है, बाकी मनी ट्रायंगल तो जरूर बना। इस केस में व्यक्ति पैसे जमा करने वाले होते हैं, फालतू के खर्च करने वाले नहीं होते हैं। सूर्य रेखा को तो पूर्णतः एक्सप्लेन कर दिया गया है, तो टेंशन नहीं लेना आपको। एक, एक डिस्ट्रैक्शंस के बहुत अच्छे योग है, तो व्यक्ति डिस्ट्रैक्ट हो सकते हैं, और डिस्ट्रैक्ट नहीं होना, टेंशन नहीं लेना। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।